नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब स्टूडियो इंडिया-आजकल से सुनील कुमार एक बार फिर कुछ खबरों पर अपनी टिप्पणी लेकर आपके बीच मौजूद हूँ। पिछला महीना शायद पूरा ऐसा निकल गया जिसमें हम चुनाव से परे बहुत ही कम बात कर पाए। छत्तीसगढ़ के चुनाव, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना, मिजोरम के चुनाव कुछ ये चलते रहे, कुछ मैं अपने खुद के काम से अधिक दूसरे चैनलों के काम में फंस गया। बहुत से इंटरव्यू होते रहे, उनसे बात करना अच्छा इसलिए भी मुझको लगता है कि हर किसी के सवाल से कुछ नया सीखने मिलता है। तो मैं बहुत सारे चैनलों, अखबारों, मैगज़ीन, इनके सवालों के जवाब देने में भी लगे रहा। कोई बहुत शोहरत की चाह नहीं है, क्योंकि आप लोग यहाँ रोज़ कैमरे पर मुझको देख लेते हैं, लेकिन मुझको सवाल अच्छे लगते हैं और ख़ासकर सवाल पूछना तो अच्छा लगता ही है, सवालों का सामना करना भी अच्छा लगता है। जब दूसरे प्रदेश के पत्रकार, बाहर से आए हुए कोई पत्रकार सवाल करते हैं तो अपने प्रदेश के बारे में, अपने दायरे के बारे में भी कई चीज़ें पहली बार सीखने के लिए सूझती हैं। अभी मैं आपके बीच आया हूं आज जिस बात को लेकर एक बार फिर हिंदुस्तान के कुछ नेता, कुछ पार्टियां यह सवाल उठा रहे हैं कि जो तीन राज्यों में बहुत बुरी तरह हार हुई है कांग्रेस पार्टी की, शायद इसको बहुत बुरी हार ही कहा जा रहा है। सिर्फ राजस्थान में कुछ उम्मीद थी कि कांग्रेस को हराकर भाजपा जीत सकती है। मध्य प्रदेश के बारे में शुरुआती रुझान ये था पंद्रह दिन बीस दिन पहले तक कि कांग्रेस वहाँ पर काफ़ी आगे चल रही है, अपने दम पर सरकार बनाएगी। और छत्तीसगढ़, जिस छत्तीसगढ़ में हूँ, जहाँ के बारे में हम सबसे ज़्यादा बात करते हैं, इस प्रदेश में किसी ने सोचा भी नहीं था कि कांग्रेस इस बुरी तरह से हार सकती है। मुझको भी यही लगता था कि कांग्रेस की एक एज है, कांग्रेस आगे दिखती है, ऐसा लगता था उस वक्त। मैंने बार-बार ये भी कहा था कि हम एक-एक सीट का विश्लेषण करके इस बात को नहीं कह रहे हैं, लेकिन प्रदेश स्तर के जो मुद्दे हैं, खासकर जो घोषणाएं हैं कांग्रेस पार्टी की और भाजपा की, उनको देख के ऐसा लगता है कि वोटर जो हैं कांग्रेस की घोषणाओं को अधिक मानेंगे, खासा अधिक मानेंगे। लेकिन खैर, मैं उस पर भी आज चर्चा करना नहीं चाहता हूँ। मतदाताओं ने अपना जनादेश दे दिया है, वो सामने है। कांग्रेस को उन्होंने बुरी तरह से खारिज कर दिया है छत्तीसगढ़ में, और भाजपा को एक स्पष्ट बहुमत के साथ पाँच साल सरकार चलाने का हक उन्होंने दिया है, जो कि पंद्रह साल की सरकार के बाद पाँच साल का एक फासला था, उसके बाद ये हुआ है। अभी मैं ये भी सोच रहा हूँ कि हार की हजार वजहें, जीत की भी वजहें होती है, लेकिन हार की हज़ार वजहें लोग गिना लेते हैं। कामयाबी के बारे में कहा जाता है कि कामयाबी के बाप कई होते हैं और हार अनाथ होती है, ऐसा भी कुछ लोग कहते हैं। दूसरी बात ये कहते हैं कि हारने के बाद हर कोई बहाने तैयार करके रखते हैं कि क्यों हारे हैं। हिंदुस्तान में चुनाव हारने का एक सबसे लोकप्रिय बहाना जो है ईवीएम मशीनें हैं। जब जो पार्टी किसी प्रदेश को हार जाती है तो वो ईवीएम पर तोहमत लगाती है। अलग अलग उम्मीदवार तो ऐसी तोहमत नहीं लगाते हैं क्योंकि उसी प्रदेश में उस पार्टी के कई दूसरे उम्मीदवार जीते भी हैं, तो ऐसा तो कोई तोहमत नहीं लगा सकते कि इस उम्मीदवार के खिलाफ ईवीएम का इस्तेमाल किया, इसके खिलाफ नहीं किया गया। ये एक बात हुई। दूसरी बात यह है कि कुछ नेता हिंदुस्तान के ऐसे हैं जो लंबे समय से लंबे समय से जब जब उनकी पार्टी किसी भी प्रदेश में हारती है या 2014 और 2019 का लोकसभा चुनाव असाधारण वोटों से हारी जो पार्टियां, जो गठबंधन, यूपीए गठबंधन था वो जिस तरह से हारा, कांग्रेस पार्टी जिस बुरी तरह से हारी, 50 से नीचे की सीटों पे आ गई थी वो, तो ये पार्टियां ईवीएम को तोहमत के लिए ढूंढ के रखती हैं पहले से। पहले से इनके बयान तैयार हो चुके रहते हैं कि ईवीएम के वजह से चुनाव हारा है हमने, भाजपा ने ईवीएम की वजह से ये चुनाव जीता है, ये बयान पहले से तैयार रहते हैं। हालांकि ऐसा कहने वाली गैर भाजपाई या भाजपा विरोधी पार्टियां नहीं हैं। भाजपा के एक सांसद नरसिम्हन या नरसिम्हा राव नाम था उनका, आंध्र के थे, उन्होंने किताब ही लिख दी थी ईवीएम के खिलाफ पूरी की पूरी। शायद लाल कृष्ण आडवाणी ने उस किताब की प्रस्तावना लिखी थी या उसका विमोचन किया था। मैं बहुत डिटेल में इसलिए नहीं गया कि मेरी आज जो बात कहना है मुझको इस विडिटोरियल वीडियो पे कहे गए एडिटोरियल, इसमें उसकी बहुत ज़्यादा तथ्यों की ज़रूरत नहीं है। मैं तथ्यों से परे अपने विचार की बात कहने वाला हूँ। मैं आंकड़े, नाम, ये बहुत मायने नहीं रखते। तो भाजपा के एक नेता ने ये किताब ही लिख डाली थी कि ईवीएम से कैसे धोखाधड़ी की जा सकती है, ईवीएम सुरक्षित नहीं है। लेकिन बाद में भाजपा को ईवीएम सुहाने लगी, चूँकि देश में उसकी जीत बढ़ने लगी ऐसा। लेकिन मैं पिछले कई चुनाव देखता हूँ, जब 2018 में ये तीन बड़े राज्य छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये पूरे के पूरे कांग्रेस के जेब में चले गए, तीनों राज्य एक साथ। केंद्र की भाजपा को, एनडीए को, मोदी सरकार को, इनको बड़ा झटका लगा था। तीन हिंदी भाषी राज्य इस तरह से गंवा देना, खो बैठी थी भाजपा इन तीनों राज्यों को। तीनों जगहों पे भाजपा की सरकारें थी। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में तो लंबे समय से चली आ रही थी, पंद्रह-पंद्रह साल की सरकारें थी, सफाया हो गया था दोनों जगह।
राजस्थान में भी पाँच पाँच साल में सरकारें बदलती हैं, वहाँ भी बदल गई थी। कांग्रेस ने तीनों राज्यों को जीत कर ईवीएम की बात नहीं कही थी कि हम ईवीएम की वजह से चुनाव जीते हैं, एक बार भी नहीं कहा था। उस वक्त किसी नेता ने नहीं कहा था। बाद में अभी हाल में देखेंगे, कुछ महीने पहले हिमाचल में कांग्रेस सरकार जीती, तब भी ईवीएम बुरी नहीं थी। कर्नाटक में कांग्रेस चुनाव जीती, तब भी ईवीएम बुरी नहीं थी। जब पंजाब में आम आदमी पार्टी जीत गई, जिसका कि भाजपा के साथ रोज कड़वी बातें बोलने का रिश्ता बना हुआ है, उस वक्त भी ईवीएम बुरी नहीं थी। न भाजपा के लिए थी, न न आम आदमी पार्टी के लिए थी, न कांग्रेस के लिए थी। पंजाब में भी ईवीएम ठीक थी, क्योंकि ईवीएम के नतीजों से भाजपा हार गई थी पंजाब। लेकिन अभी अभी छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश में वहाँ के एक भूतपूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह वो बार बार ईवीएम की बात उठाते हैं। अभी कल की बात है, कल छत्तीसगढ़ के पिछले मुख्यमंत्री और मौजूदा आज की तारीख में जो कार्यवाहक मुख्यमंत्री हैं bhupesh baghel, वो दिल्ली जा रहे थे। जाते जाते जब एयरपोर्ट पे उनसे लोगों ने सवाल किए कैमरों के सामने ईवीएम के बारे में, तो उन्होंने कहा कि ईवीएम की जब चर्चा होती है, हार के लिए ईवीएम को जिम्मेदार ठहराते हैं तो भाजपा को बहुत मिर्च लगती है। राजनीति में ऐसी भाषा चलती है। मैं उसके बारे में कहना नहीं चाहता, मैं बात को पटरी से उतारना भी नहीं चाहता। 2018 में शायद bhupesh baghel ने ये बात नहीं कही थी कि हम ईवीएम की वजह से सत्ता में आए हैं। तो ईवीएम घर का एक ऐसा शरारती बच्चा हो गया है कि जब भी घर में कोई सामान टूटे, कोई चीज़ फट जाए, कुछ खराब हो जाए, तो उसी बच्चे पे तोहमत दी जाती है, इसी ने किया होगा। ईवीएम ऐसी हो गई है। अच्छा हो घर में कुछ तो उस बच्चे को कोई याद नहीं रखते। इस सोच से राजनीतिक दलों को उबरना चाहिए। मैं अभी छत्तीसगढ़ के जो भूतपूर्व उप मुख्यमंत्री थे टी एस सिंहदेव, इनसे दिल्ली में अभी पूछा गया तो इन्होंने कहा कि मैं छत्तीसगढ़ में हार के लिए ईवीएम को जिम्मेदार तो नहीं ठहराता हूँ, उसको जिम्मेदार ठहराना गलत होगा, लेकिन ईवीएम के इस्तेमाल के खिलाफ हूँ। उन्होंने ये गिनाया कि दुनिया के बहुत से विकसित देश जो हैं वो ईवीएम का इस्तेमाल नहीं करते हैं, वहाँ पे पेपर बैलेट चलते हैं, पेपर मतपत्र, वहाँ उन्हीं का इस्तेमाल होता है। जब वो भारत के मुकाबले ज़्यादा विकसित देश हैं, वहाँ जब पेपर बैलेट का इस्तेमाल होता है तो हिंदुस्तान को भी पेपर बैलेट की तरफ लौटना चाहिए, ऐसा उन्होंने कहा।
मुझको ध्यान है कि पेपर बैलेट का एक वक्त था, चुनाव आयोग उस वक्त ताकतवर नहीं था। टी एन शेषन जो कि पहले ताकतवर चुनाव आयुक्त थे, उनके पहले की बातें हैं। जिस वक्त बिहार वगैरह में कहा जाता था कि बूथ को छाप दिया, गुंडे जाते थे बंदूकें लेकर, जाके वहाँ पे पूरे के पूरे बैलेट पेपर के गट्ठे ले लेते थे, अपने मर्जी से ठप्पे लगाते थे, ठप्पे लगा के उसको पेटी में डाल देते थे। ये आम बात थी, ये बहुत सारे राज्यों में ये आम बात थी ये कि लोग एक साथ छाप देते थे, इसको बूथ छाप देना कहते थे, पूरा बूथ छाप दिया जाता था ऐसा। अगर याद होगा तो बस्तर में भी एक समय ऐसी तोहमत लगती थी। हमारे यहाँ ये ईवीएम मशीनें चालू हुई हैं उन्नीस सौ अंठानवे से 2001 के बीच में, लेकिन उसके पहले की बात है जब बस्तर में उस वक्त भी नक्सली थे, उस वक्त भी सुरक्षा बल थे, वहाँ भी तोहमत लगती थी कि सुरक्षा बलों ने ही वोट डाल दिए। ईवीएम आने के बाद भी ये तोहमत लगती रही वहाँ पर कुछ अरसा तक कि केंद्रीय सुरक्षा, जोगी जब मुख्यमंत्री थे 2003 का चुनाव हुआ, उस वक्त भी ये तोहमत उन्होंने लगाई चुनाव हारने के बाद कि केंद्रीय सुरक्षा बलों ने ईवीएम से वोट डाल दिए। मैं ये कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान में दसियों लाख ईवीएम मशीनें हैं, दसियों लाख। ये अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग राज्य सरकारें हैं, अलग-अलग राजनीतिक दलों की हैं, उनके कब्जे में जो गोदाम हैं वहाँ पर आखिर चुनाव आयोग जो राज्यों में हैं, जो मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रहते हैं राज्यों में, वो ताला चाबी लेके पूरे तीन सौ पैंसठ दिन गोदाम के बाहर नहीं रहते हैं। ईवीएम मशीनें जो हैं ये तो हर सरकार की पहुंच उन तक रहती है। अभी एक आंकड़ा ये भी है कि हिंदुस्तान में लाखों ईवीएम मशीनें गायब हैं। क्या गायब हुई है, कहाँ गायब हुई है, ये एक अलग मुद्दा है, लेकिन मेरा ये कहना है कि जब लाखों मशीनें गायब हैं तो क्या देश का ऐसा कोई भी राजनीतिक दल है जिसके हाथ वहाँ तक न पहुँच सकते हों? जब हर किसी के हाथ पहुँचते हैं, अरविंद केजरीवाल जैसे मुख्यमंत्री तो आईआईटी से निकले हुए हैं, उनके पार्टी के एक दूसरे नेता हैं डॉक्टर पाठक, छत्तीसगढ़ के हैं, पंजाब से राज्यसभा में पहुँचे हैं, वो आईआईटी में पढ़ाते थे। ऐसा कोई भी बड़ा राजनीतिक दल नहीं है जिसमें आईआईटी से निकले हुए लोग ना हों। अगर आपको याद होगा तो कांग्रेस पार्टी के प्रधानमंत्री रहे हुए राजीव गांधी के वक्त पे टेक्नोलॉजी मिशन जो उनके बनाए हुए थे, उनका काम देखने वाले सैम पिट्रोडा थे, जिनके बारे में कहा जाता है कि राजीव गांधी वक्त राजीव और सैम पिट्रोडा ने मिलकर एक संचार क्रांति लाई थी हिंदुस्तान में। उसी वक्त की बात है कि बहुत सारे जो, जो मैनुअल टेलीफोन एक्सचेंज थे वो ऑटो टेलीफोन एक्सचेंज में बदले थे, कंप्यूटर शुरू हुए थे, कई तरह की चीज़ें उस दौर में हुई थी।
ऐसे काबिल लोग, सैम पित्रोदा अभी भी राहुल गांधी विदेश जाते हैं, उनके साथ दिखते हैं, तो क्या किसी भी पार्टी के लिए ये नामुमकिन है कि एक ईवीएम मशीन का गैरकानूनी इंतजाम करके उसको परख ले कि कोई भी तोड़ सकते हैं क्या, कोई भी उसको हैक कर सकते हैं क्या, कोई भी प्रभावित कर सकते हैं क्या, कोई भी उसके आंकड़ों को बदल सकते हैं क्या? इसके अलावा मैं एक चीज़ देखता हूँ कि जितने राज्यों के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी हैं, ये मोटे तौर पे उसी राज्य के आईएएस अफसर रहते हैं, वही लोग रहते हैं, कोई दूसरे राज्यों से नहीं भेजे जाते हैं। उनकी अधिक संभावना उसी राज्य के अपने से वरिष्ठ अधिकारियों, वरिष्ठ नेताओं के साथ एक बेहतर तालमेल की रहती है। हर राज्य सरकार के पास ये ये एक मौका रहता है कि वो ईवीएम मशीनों को किसी तरह से परख सकें। कर्मचारी जब लेके निकलते हैं इलेक्शन ड्यूटी पे, उस वक्त भी ये मौका रहता है। बहुत सारे ऐसे मौके रहते हैं, गोदाम से निकाल कर देख सकते हैं। जब बैंकों की तिजोरी से नोट गायब हो सकते हैं, जो नोट छापती हैं प्रिंटिंग प्रेस, वहाँ से रिजर्व बैंक पहुँचते हुए नोट गायब हो सकते हैं। तो क्या एक ईवीएम मशीन को उसके पोस्टमार्टम करने के लिए कहीं से जुगाड़ नहीं किया जा सकता है उसका? ये बात अकल्पनीय है कि भारत के सारे राजनीतिक दल इतने शरीफ हैं कि कोई भी ईवीएम मशीन को कहीं से मैनेज नहीं कर रहे हैं, जुटा नहीं रहे हैं। ऐसे में मेरा ये कहना है कि अगर ईवीएम आपको बुरी लगती है तो आप हर वक्त के लिए कह लीजिए, जहाँ से आप जीते हैं वहाँ भी कह लीजिए कि हम ईवीएम की वजह से जीते हैं। आप क्यों किसी जीत की शोहरत अपने केंद्रीय नेताओं को देते हैं, अपने आप को देते हैं, अपने कार्यकर्ताओं कार्यकर्ताओं को देते हैं, क्यों ऐसा करते हैं? आप मत दीजिए किसी को भी श्रेय, आप कहिए कि हम ईवीएम के आशीर्वाद से जीते हैं। आप हारें तो कहिए कि ईवीएम हमसे खफा रहेगी और हम हार गए हैं। ये कौन सी बात होती है कि मीठा मीठा गप और कड़वा कड़वा थू? ये लोकतंत्र में ये ठीक नहीं है। दूसरी एक बात और समझने की ज़रूरत है, आज हिंदुस्तान में टेक्नोलॉजी जो है, क्या ये किसी देश का मुंह देखने के लिए मोहताज है? आज हिंदुस्तान रॉकेट साइंस में, अंतरिक्ष में उपग्रह भेजने में दुनिया के पाँच छः सबसे विकसित देशों में से एक है, सबसे ऊपर के आधा दर्जन देशों में से है। और ये कोई मोदी सरकार के पिछले दस साल की बात नहीं है, उसके पहले से भी है। ये लगातार चलने वाली प्रक्रिया है जो राजनीतिक लीडरशिप से परे भी चलती है। पिछली सरकार के वक्त, यूपीए सरकार के समय जो आधार कार्ड शुरू हुआ था, वो आज दुनिया का सबसे बड़ा आइडेंटिफिकेशन का एक डॉक्यूमेंट है। दुनिया के किसी भी देश में पहचान पत्र उतना बड़ा, उतना व्यापक इस्तेमाल करने वाला कोई भी नहीं है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब तक विपक्ष में थे 2014 के पहले, वो आधार कार्ड के बड़े कटु आलोचक थे, बहुत ही कड़वी भाषा बोलते थे आधार कार्ड के खिलाफ। लेकिन जब वो सत्ता में आए तो आधार कार्ड को डिजाइन करने वाले उस योजना के मुखिया रहे हुए नंदन नीलेकणी से उन्होंने बात की। उनको समझ में आया कि आधार कार्ड अच्छी चीज़ है। अब तो हालत यह है कि आप अपने घर में अगर खाना मांगते हैं रात को जाके, हो सकता है महीने दो महीने में आपसे आधार कार्ड मांगा जाना लगे। हर काम के लिए आधार कार्ड जरूरी हो गया है। आज मोदी सरकार हर काम के लिए आधार कार्ड को लागू कर रही है। सुप्रीम कोर्ट के मेहरबानी से अभी तक देश में दो चार ऐसे काम बचे हैं जिसमें निजता भंग होने की वजह से आधार कार्ड को अभी अनिवार्य नहीं किया गया है, तो भी सरकार पूरी ताकत से उसको प्रमोट करती है कि वो लागू हो। तो टेक्नोलॉजी के मामले में कोई ज़रूरी तो है नहीं। जैसा कि टी एस बाबा कह रहे हैं कि जब विकसित देश प्रिंटेड बैलेट पे चले गए हैं तो हिंदुस्तान को भी प्रिंटेड बैलेट पे चले जाना चाहिए। ये कौन सी बात होती है? हमारे अपने देश की टेक्नोलॉजी पे हमको क्यों भरोसा नहीं होना चाहिए? इस देश में कौन सी ऐसी पार्टी है जो ईवीएम मशीन के चलते हुए सत्ता पे ना आई हो? ममता बनर्जी, ममता बनर्जी ने जिस अंदाज में हराया, कांग्रेस को हराया, बीजेपी को हराया, केंद्र में बीजेपी थी, उसको हराया जिस तरह से बंगाल में, वो कोई छोटी बात है? अगर, अगर मोदी का या एनडीए का बस चलता, वो चुनाव आयोग को प्रभावित कर सकते, चुनाव आयोग ईवीएम को प्रभावित कर सकते, तो क्या पूरा का पूरा बंगाल दो बार ममता को जीतने देते? पूरा का पूर, पूरा दिल्ली दो दो तीन तीन बार जीतने देते आम आदमी पार्टी को, केजरीवाल को? क्या तीनों राज्य 2018 में कांग्रेस को जीतने देते? क्या तेलंगाना अभी जीतने देते उस कांग्रेस को जो कि मोदी के सख्त खिलाफ है? उसके बजाय मोदी को वहाँ बीआरएस के केसीआर बेहतर लगते कि वही जीत जाते, कम से कम पार्लियामेंट में क्रिटिकल वोटिंग के समय तो वो एनडीए का साथ देते हैं। क्यों ऐसी बम्पर मेजॉरिटी वहाँ पे, क्यों ऐसी बम्पर मेजॉरिटी, जैसा धान छत्तीसगढ़ में हो रहा है ऐसा वोट वहाँ पे तेलंगाना में कांग्रेस को क्यों मिला होता? तो सोचने की बात यह है कि जब जब मैं जीतूं तब तब अपने दम पे जीता हूं, और जब मैं हारा तो ईवीएम ने मुझको हराया। ये कौन सी बात होती है? मैं किसी टेक्नोलॉजी के पक्ष में नहीं हूँ, न ईवीएम बनाने वाली मशीनों के पक्ष में हूँ, न मैं कागज़ छापने वाले किसी इंडस्ट्री के खिलाफ हूँ। मैं तो अखबार में काम करता हूँ जो कागज़ पर ही छपता है। लेकिन सवाल दूसरा उठता है कि कागज़ के बैलेट पेपर 140 करोड़ की आबादी में बैलेट पेपर कितने लगेंगे, कितने छपेंगे, कितने बर्बाद होंगे, उसको गिना जाएगा। एक बार फिर वो लुगदी में जाएगा, कितना छपाई में वक्त लगेगा। हर बार नए नए बैलेट पेपर बनते हैं, हर सीट पे अलग अलग बनते हैं। ईवीएम मशीन ही ऐसी है जो कश्मीर से कन्याकुमारी तक एक ही किस्म की है। जब तक कोई ये साबित ना कर दे कि ईवीएम मशीन जो है वो मैनिपुलेट की जा सकती है, उसमें छेड़खानी की जा सकती है, मैं आशंका के घोड़े पे सवार होकर घुड़दौड़ के लिए नहीं निकलता हूँ। मेरा ये मानना है कि वो एक टेक्नोलॉजी से बनी हुई चीज़ है। आप उसको साबित कर दीजिए कि ये गलत है। आप खुद ही कई राज्यों में उसको मंजूर कर लेते हैं, कई राज्यों में उसका विरोध करते हैं। मेरा फिर ये कहना है कि अपने ही देश की टेक्नोलॉजी को जो कि जगह जगह इस्तेमाल हो रही है, किसी एक पार्टी के राज में उसकी कोई मोनोपोली नहीं है, पूरे देश भर में अलग अलग पार्टियों के राज में उसका इस्तेमाल हो रहा है। यूपीए सरकार दस दस बरस थी हिंदुस्तान में, उस दस बरस में अगर उसको लगता कि ईवीएम यूज़ नहीं करना है तो वो तय कर लेती कि ईवीएम यूज़ नहीं करेंगे, बैलेट पेपर पे छापेंगे। तो उन दस बरस में आपको चुनाव ठीक लगे, उस दस बरस में दो दो चुनाव पार्लियामेंट के जीते यूपीए में, उसमें ईवीएम ठीक थी। ये कौन सी बात होती है? ये वापस इस तरह से जाना, कल के दिन आप कहेंगे कि प्रिंटेड कागज़ की स्याही भी उड़ जाती है तो लोगों के सिर गिने जाएं, भीड़ लगाई जाए, कतार लगा के गिना जाए किसके साथ में कितने हैं, ये फिजूल की बातें हैं। मैं केवल अपनी बात यहाँ कहने के लिए आया हूँ, ये मेरा विचार है, इसलिए मैं इसको विडिटोरियल कहता हूँ। ये मेरी राय है अपनी कि ईवीएम का नाम लेकर अपनी हार की दूसरी वजहों को अनदेखा करना, छुपाना बंद करना चाहिए। अगर सच में आप अपनी हार की वजहें देखना चाहते हैं तो मैंने शायद कहीं पर कहा है या लिखा है एक दो दिनों के भीतर, बंद कमरे में मिरर के सामने, आईने के सामने दो चार दिन बैठना चाहिए नेताओं को, एकदम अकेले। मोबाइल फ़ोन भी बंद करके बाहर कर दें, केवल चार दिन अपने आप को देखें मिरर में, आईने में देखें चार दिन चेहरा अपना, और याद करें कि आपने पिछले पाँच साल में क्या-क्या गलत काम किए हैं, क्या-क्या जुर्म किए हैं, क्या-क्या कुकर्म किया है जिसकी वजह से जनता ने आपको हराया है। जिस दिन तक जिस दिन तक आप अपने परिवार के शरारती बच्चे की तरह ईवीएम को तोहमत लगाने के लिए तैयार रखेंगे कि बस हम हारे तो तोहमत ईवीएम पे, उस दिन तक आप अपने कुकर्मों को नहीं देख पाएंगे। जो भी नेता हो, जिस भी प्रदेश का हो, जिस भी पार्टी का हो, जो ईवीएम पे तोहमत लगाते हैं, मैं उनके साथ नहीं हूँ। मेरा मानना है कि उनको आईने के सामने बैठकर आत्ममंथन करना चाहिए, अपने कुकर्मों को याद करना चाहिए, हो सके तो एक कागज़ पेन भी रखना चाहिए। जैसे जैसे कुकर्म याद आए उनकी लिस्ट बनाते जाएं। कागज़ ज़्यादा रख लीजिए। कागज़ को बैलेट पेपर पे बर्बाद करने के बजाय अपने कुकर्म, अपने जुर्म, इनकी फेहरिस्त बनाने के लिए इस्तेमाल कीजिए। अच्छा गट्ठा कागज़ ले लीजिए, गट्ठा लेके बैठिए, डॉट पेन की तीन चार पाँच रिफिल ले लीजिए, खाना भर के रख लीजिए कमरे के भीतर, आईने वाले कमरे में खाते रहिए। वहाँ पे ऐसा कमरा छांट लीजिए जिसमें बाथरूम भी रहे। बाहर से ताला डलवा दीजिए कि चार दिन कमरा ना खोले। दवाई वगैरह भी रख लीजिए और सोचिए, आईना देख देख के लिखते चलिए, लिस्ट बनाते चलिए अपने जुर्म और कुकर्म की। शायद चौथे दिन जब आप बाहर निकलेंगे आप ईवीएम को तोहमत नहीं देंगे। आज बस इतना ही। मैं कोशिश करूंगा आने वाले दिनों में हर दिन पाँच दस पंद्रह मिनट की ऐसी कोई बात लेकर आपके बीच आऊं। फ़िलहाल आप हमको देखते रहिए। आपको हमारी बात अच्छी लगती है तो आप सब्सक्रिप्शन की बटन दबाइए, नोटिफिकेशन की बटन दबाइए, लाइक कीजिए, अपनी टिप्पणी लिखिए। आपको पसंद आए अपने दोस्तों को भी इसका लिंक भेज सकते हैं। चलते चलते छोटी सी सलाह है मेरी कि अगर आप दोपहिया चलाते हैं तो हेलमेट लगाकर चलिए, हेलमेट बेल्ट नीचे बांध कर रखिए। अगर आप चौपहिए में बैठकर चलते हैं तो सीट बेल्ट लगा कर रखिए। किसी भी हादसे की हालत में यही दो चीज़ें आपकी ज़िंदगी बचाती हैं। ये चीज़ें, ये सावधानी ट्रैफिक पुलिस के लिए नहीं है, उसकी ज़िंदगी बचाने के लिए नहीं है, ये आपकी अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए है। आप पुलिस की नज़र बचाकर तो निकल सकते हैं इनके बिना। जो ऊपर जिसको हिंदू यमराज कहते हैं और धर्म में कुछ और कहते होंगे, उसकी नज़रों से नहीं बच पाएंगे। फिर मिलते हैं।